बालक YSP Films को सब्सक्राइब करो और आनंद उठाओ, और हाँ, घंटा भी दबाना ताकि भगवान के साथ साथ मैं भी खुश हो जाऊं।
तो आज हमारे बीच ऐसी शख्सियत आ रहे हैं जिन्होंने देश की हर चीज बदल दी है, लोगों को बदल दिया, यहाँ तक कि नोटों का कलर भी बदल दिया। तो स्वागत कीजिए हमारे बीच देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi साहब का।
Modi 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 Modi.
<laughs> Modi ji, Modi
नमस्ते। Modi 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 Modi. नमस्ते
जी। Modi जी, आज हम जो भी प्रश्न पूछेंगे ट्विटर से लेंगे, जो कि जनता ने पूछे, जो कि हमने बिल्कुल नहीं लिए। Modi जी, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं।
सत्तर साल से वो थे, क्या आपने उनसे एक सवाल पूछा क्या? क्या इन्हें नहीं पूछना चाहिए क्या? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
पहले क्वेश्चन पूछने पर आंसर मिलते थे, लेकिन क्वेश्चन पूछने पर तो अपने आप ही दस क्वेश्चन खड़े हो जाते हैं। क्वेश्चन पे क्वेश्चन, क्वेश्चन पे क्वेश्चन, लेकिन आंसर कहाँ है Modi जी? घबरा गए ना Modi ji? I am just joke, I am actor. मुझे किसी की चिंता नहीं है, देश बेच की चिंता नहीं है, मुझे सिर्फ अपने आप से मतलब है। मैं श्री कंगना रनौत जी का बहुत बड़ा शिष्य हूँ, मैं सिर्फ उनको ही मानता हूँ।
भाई तेरे सारे क्वेश्चन सही थे, मेरे तो दस के दस गलत थे। कौन से शिफ्ट में पेपर दिए थे तूने?
अरे यूपीएससी वाला है, एसएससी वाला थोड़ी ना है।
Modi जी, ये बताइए, बच्चों का रिजल्ट रुका हुआ है, प्रदर्शन कर रहे हैं वो, ठीक है, छात्रों को प्रदर्शन का कोई हक नहीं है, लेकिन कर रहे हैं, तो इस पे आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है और इस प्रश्न का जवाब जनता को पता होना चाहिए। उन्हें मालूम होना चाहिए कि आखिर ऐसा क्यों किया गया। आपको इसको मेरे नज़रिए से देखने की ज़रूरत है। देखिए, पहला कि बच्चों का रिजल्ट आता है तो बच्चे डिप्रेशन, स्ट्रेस का शिकार हो जाते हैं। तो आप देखेंगे कि अगर रिजल्ट नहीं आएगा तो युवाओं को डिप्रेशन नहीं होगा। आप देखेंगे वो खुश हैं और इस तरीके से जो सुसाइड का रेट है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। Modi Modi Modi. दूसरा, आपको रोजगार के लिए बाहर जाना पड़ेगा तो युवाओं को कोरोना हो सकता है और मैं नहीं चाहता कि मेरे कारण मेरे युवाओं को कोरोना हो जाए, इसीलिए। और तीसरा, अगर आपकी नौकरी लग गई, वैसे तो ये उतना ही मुश्किल है जितना कि देश का विकास, फिर भी मान लीजिए, मानने में क्या जाता है। आपकी नौकरी लग जाती है तो आपको बाहर जाना पड़ेगा, पेट्रोल का खर्चा होगा। तो मैंने इसीलिए पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए ताकि आप सेविंग कर सकें अपने भविष्य के लिए। फिर आपको जनता की सेवा करने के लिए आपको रिश्वत लेना पड़ेगा। तो हमारे जो युवा हैं उन्हें भ्रष्टाचारी होना पड़ेगा। मैं चाहता हूँ कि मेरे जो युवा हैं वो ईमानदार हों, और मैं गर्व महसूस करता हूँ कि उन्होंने मुझे अवसर दिया है, मैं उनके लिए कुछ कर सकता हूँ और कर रहा हूँ और करता रहूँगा।
Modi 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 Modi.
प्रश्न गलत डालकर भी क्यों परीक्षाओं को टांगते हो? जुर्म खुद का है और जुर्माना हम युवाओं से मांगते हो।
Modi जी, आजकल लोग बहुत पूछ रहे हैं, कभी-कभी विपक्ष भी ये पूछ लेता है कि विकास क्यों नहीं हुआ, इस पे आपका क्या कहना है?
देखिए भाइयों बहनों, मित्रों, पत्रकार जी, देखिए मैंने विकास करने की बहुत कोशिश की और आखिर विकास हुआ भी, लेकिन वो विकास भी गुंडा निकला। भाइयों बहनों, वो विकास भी गुंडा निकला और आखिर में मुझे विकास को निपटाना पड़ा, क्योंकि नहीं निपटाता तो आगे जाकर के वो विकास हम सबको निपटा देता।
पहले मेरी और मेरी बीवी की रोज लड़ाई होती थी टीवी देखने के चक्कर में। उसे एकता कपूर का सीरियल पसंद था, मुझे करण जौहर की पिक्चर है। अब हम दोनों के बीच में बिल्कुल लड़ाई नहीं होती, क्योंकि हम दोनों एंटरटेनमेंट के लिए एक ही चैनल देखते हैं, न्यूज़ चैनल। अब मुझे लगता है हम दोनों की जोड़ी राधा और कृष्ण के जैसी है। अपार प्रेम है भैया, अपार प्रेम। Thank you Modi ji. Modi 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 Modi.
Modi ji, युवा लोग बहुत बेरोजगार हैं, इस पे आपका क्या कहना है?
<laughs> देखिए जी भाइयों बहनों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये सारी कहानियाँ हैं, किस्से हैं, इनको आप बॉलीवुड में यूज कीजिए, राजनीति में इनका कोई कॉलम नहीं है।
तो आप ये मानते हैं कि आप युवाओं के लिए कर रहे हैं पर उन तक नहीं पहुंच रहा, ऐसा क्यों?
जी। देखिए, हम कुछ समय पहले एक नया गेम लेकर के आए थे। हम पबजी की जगह फौजी गेम लेकर के आए थे। आप देखेंगे कि जो भी भाई किन्हीं कारणवश से इंडियन आर्मी नहीं कर पाया है, वो गेम को डाउनलोड करके तुरंत प्रभाव से इंडियन आर्मी ज्वाइन कर लेंगे। आप देखेंगे कि आपको अनुभव हो रहा है, आप खेलेंगे, आपको लगेगा आप देश के लिए खेल रहे हैं। आप लड़ेंगे, आप देखेंगे कि आप देश के लिए लड़ रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि हम डिजिटल इंडिया का बहुत सही तरीके से प्रयोग कर रहे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं। आप देखेंगे कि जब आप घर बैठ के ही देश के लिए कुछ कर सकते हैं, घर बैठे ही फौजी बन सकते हैं, तो आपको सीमा पर जाने की क्या ज़रूरत है।
Modi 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 Modi.
जय श्री राम।
अरे क्या हो गया भैया?
जय श्री राम।
ये बीच में राम जी कहाँ से आ गए?
क्यों, तुमने व्हाट्सएप पर नहीं पढ़ा कि Modi जी राम जी की अवतार हैं?
क्या? अच्छा, फिर क्या बात है।
हाँ हाँ। जय श्री राम, जय श्री जय श्री राम।
जय श्री राम।
Modi जी, कुछ बुद्धिजीवी ये कहते हैं, वैसे मेरे हिसाब से तो मूर्खजीवी हैं, लेकिन ये कहते हैं कि आपकी मन की बात पर डिसलाइक बढ़ रहे हैं। बताइए।
देखिए मित्रों, भाइयों, बहनों, पत्रकार जी, यह गंभीर विषय है और मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि आप इतने बड़े मुद्दे को सामने लेकर के आए। यह बहुत ही चिंता का विषय है कि हमारे मन के बात पर डिसलाइक की संख्या बढ़ती जा रही है। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं अपनी जनता से कहना चाहता हूँ, आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन को उल्टा कर देना है। आप देखेंगे कि जितने भी डिसलाइक थे वो लाइक में बदल गए और जितने लाइक थे वो डिसलाइक में बदल गए। अगर मान लीजिए ये सफल नहीं हुई, यह तरकीब काम नहीं करती है, तो मैं एक और तरकीब सोच कर बैठा हूँ। मैं योगी जी से कह करके डिसलाइक का नाम बदलवा कर दस लाइक करवा दूंगा। तो मुझे आपदाओं को अवसर में बदलने का, आपदाओं को चुनौतियों में बदलने का और चुनौतियों को आपदाओं में बदलने का बहुत अनुभव है। तो जो भी मुझे डिसलाइक करेगा मेरे दस लाइक हो जाएंगे।
वाह Modi जी वाह।
Modi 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 Modi.
बेरोजगार की नौकरी भी आसान नहीं होती, चौबीस घंटे काम करते हैं पर तनख्वाह नहीं होती।
एक और प्रश्न, हमारे यहाँ के प्रदेश के, मध्य प्रदेश के सीएम साहब को उनको मच्छर ने काट लिया तो उन्होंने इंजीनियर को सस्पेंड कर दिया। और ठीक किया, बिल्कुल सही किया, पर क्यों किया, ऐसा कुछ लोग पूछ रहे हैं।
जो भी निर्णय लिया गया है वो समुचित सही है। देखिए, नेता बनने के लिए आपको घोर अनपढ़ रहना पड़ता है। ऐसा नहीं कि आपने पास तक पढ़ लिया और आप नेता बन गए। आपको अनपढ़ रहना पड़ेगा जिंदगी भर, और यह काम कोई आम इंसान नहीं कर सकता है। इसको करने के लिए आपको निष्ठा, घोर तपस्या, बड़ी मेहनत और लगन के साथ करना पड़ता है। और मैं आपको बता दूं कि विपक्षी पार्टी मुझे नेता कहती है, मेरे विरुद्ध चुनाव लड़ती है, पर मैं, मैंने अपने आप को कभी नेता नहीं माना है। मैंने अपने आप को हमेशा जनसेवक माना है। इंजीनियर का क्या है, पढ़ लिख कर कोई भी बन जाएगा, आप बन जाएंगे, ये हमारे युवा बैठे हैं वो बन जाएंगे। हालांकि वो भी नहीं बन पा रहे अभी, क्योंकि वो बनने लायक बच्चे नहीं हैं। लेकिन नेता हर कोई नहीं बन सकता है, और काम चोरी की सज़ा सबको मिलनी चाहिए, चाहे आप हो, आप हो या जनता हो।
Modi जी, आप एक बात बताइए, आपने कहा था सब कुछ सरल होना चाहिए, आपने टेबल हटवा के यहाँ पे बेंच की व्यवस्था करवा दी, ऐसा क्यों? ये मेरा निजी प्रश्न है।
देखिए, वैसे तो कोई ये पूछता नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे बताना तो नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी आप पूछ रहे हैं तो मैं बता देता हूँ। देखिए, आपको इसके लिए तीस चालीस साल पहले जाना पड़ेगा। जैसे कि मैं पहले चाय बेचता था, मैं बहुत गरीब था, हम सभी को पता है। लेकिन जो सरलता आई है, जो सिंपलिसिटी आई है, उसका मुख्य कारण मेरा चाय बेचना है। मैं चाय के साथ बिस्कुट भी बेचा करता था, जिसे आज हम बिस्कुट कहते हैं। चाय भी बड़ी सरल बनाता था, चाय में कभी चा-, चाय पत्ती नहीं डालता था। तो जब भी मैं जब चाय देता था तो मैं देखता था कि ये कितनी अच्छी बात है कि हम विनम्र हो रहे हैं। ये आप समझेंगे चाय बेचना सिर्फ चाय बेचना नहीं है, आपका विकास होता है। आप लोगों से मिलते हैं, आप देखते हैं कि आप उनके गुण अपने आप में समाहित कर रहे हैं।
Modi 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 Modi.
Modi ji, कुछ लोग कह रहे हैं कि उन्हें आवास योजना का फ़ायदा ही नहीं मिला।
<laughs> देखिए, आपने ये बहुत अच्छा प्रश्न किया है। ये जो भ्रम फैल रहा है इसको दूर करने का इससे अच्छी कोई जगह नहीं मिलेगी।
मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, मुझे तो मिला है।
आपका बड़प्पन है कि आप जनता को बता रहे हैं, आप कह रहे हैं जनता से, लेकिन जो आजकल के जो पत्रकार हैं उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, उन्हें सच्चाई को दिखाना चाहिए। क्या वो दिखा रहे हैं? नहीं दिखा रहे हैं। तो देखिए, हमारी योजना का फायदा चाइना तक को मिल रहा है। जो चाइना ने गांव बसाया है वो हमारी योजना के तहत बसाया है। हमारी योजनाओं का फायदा जब दूसरे देश को मिल रहा है तो क्या हमारे नागरिकों को नहीं मिल रहा होगा क्या? ये देखिए, ये जनता को बहकाने का काम कर रहे हैं। आपको क्या करना है? आपको जनता को जागरूक करना है, उन्हें बताना है कि फायदे तो मिल रहे हैं, लेकिन आपको बातों में नहीं आना है।
Modi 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 Modi.
Modi ji, आजकल आप काफ़ी जगह जा रहे हैं, बंगाल जा रहे हैं, कहीं आसाम जा रहे हैं, कहीं इधर उधर, मतलब बहुत सारी जगह जा रहे हैं। और दाढ़ी बढ़ गई है आपकी, समय नहीं है आपके पास, तो अभी आप इतना डर क्यों रहे हैं? अभी तीन साल है चुनाव को, आप इतना भागा दौड़ी, सेहत का भी ख्याल कीजिए थोड़ा।
देखिए, मैं किसी से नहीं डरता हूँ, पहली बात ये समझ लीजिए, क्योंकि मैं अपने आप को नेता नहीं मानता हूँ, मैं अपने आप को जनसेवक मानता हूँ। डरने की क्या जरूरत है भाई? डरता तो मैं सिर्फ अपने आप से हूँ। मैं खुद मोदी जी से डरता हूँ, यानी मैं खुद से डरता हूँ। मैं डरता हूँ कि कल का मोदी ऐसा कुछ ना कर दे जो आज का मोदी वो काम ना कर पाए। तो मैं अपने आप से डरता हूँ, अपने आने वाले कल से डरता हूँ।
Modi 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 Modi.
मत छेड़ युवाओं को, लड़ना मुश्किल हो जाएगा, ऐसा इतिहास लिख देंगे कि पढ़ना मुश्किल हो जाएगा।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ट्विटर पे लगातार बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं। ये थोड़ा हटके है, मेरा निजी प्रश्न है। आप, आप इतने फिट कैसे रहते हैं? आपकी सेहत का राज क्या है?
देखिए, जब आप दूसरों के लिए सोचते हैं तो आपकी सेहत तंदुरुस्त हो जाती है। और मैं सवा सौ करोड़ देशवासियों के लिए सोचने वाला व्यक्ति हूँ। तो मेरी जितनी भी चिंताएं होती हैं वो मेरे सवा सौ करोड़ करोड़ देशवासी हैं वो हार लेते हैं कि मैं देश के लिए कुछ करूं, क्योंकि हम रहे या ना रहे, भाइयों बहनों, ये देश रहना चाहिए।
Modi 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 Modi.
आजकल ये बात है मार्केट में कि एलपीजी के दाम काफ़ी बढ़ गए हैं कोरोना से पीड़ित जनता के लिए, कि लोगों के लिए फिर भी कुछ तो होना चाहिए।
देखिए, मुझे लगता है विपक्ष को ट्रैकिंग बहुत पसंद है,
ऐसा क्यों Modi जी?
क्योंकि हर बात पे वो चढ़ जाते हैं। देखिए, एलपीजी का रेट बढ़ाया है, उसका मैं आपको जवाब देता हूँ। देखिए, हम वो सरकार नहीं है कि जो सिर्फ योजनाओं पे ध्यान दे, हम व्यक्ति के स्वास्थ्य पे भी ध्यान देते हैं। हमने दाम इसलिए बढ़ाए हैं ताकि जो लोग हैं वो डाइटिंग हो सके उनकी। जैसे कि शास्त्रों में कहा गया है, धर्मार्थ काम मोक्षणाम आरोग्यम उत्तमम, अर्थात कि पहला सुख निरोगी काया, दूसरा सुख घर में हो माया। तो जब आप सुखी नहीं होंगे तो माया का क्या होगा? तो मैं सुखी बनाना चाहता हूं अपनी जनता को, अपने जनता के लोगों को।
Modi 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 Modi.
अच्छा Modi जी, एक बात मुझे समझ नहीं आ रही Modi जी, आपने सब कुछ बेच दिया, वैसे देश क्यों बेच दिया? मेरा कहने का मतलब है आप देश की इतनी चीजें आपने बाहर बेच दी, जो कि देश की प्रोग्रेस के लिए बहुत अच्छा, जीडीपी बढ़ रही है।
देखिए,
जो लोग नेपाल से पेट्रोल लेकर आ रहे हैं, क्या वो रोजगार नहीं है? और कौन कहता जीडीपी बढ़ोतरी नहीं हो रही? थोड़े पढ़े लिखे हैं क्या वो? जीडीपी का मतलब जानते नहीं है। जीडीपी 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 चिल्लाते रहते हैं। जीडीपी का मतलब होता है गैस, डीजल, पेट्रोल। पहले गैस कितने की थी और अब कितने की है? डीजल कितना था और अब कितना है? पहले पेट्रोल कितना था, अब सौ हो गया है, सौ। धन्यवाद कहो Modi जी को जो आपकी जीडीपी को इतना बढ़ा रहे हैं। धन्यवाद मुझे नहीं, Modi जी को कहो। फिर से कहो, चिल्लाए कहो, जोर से कहो।
वाह क्या सीन है।
मैं उन लोगों को बता दूं जो कहते हैं कि ऑटोमाल में कारें नहीं बेच रही, मैं उन लोगों को बताऊं, पहले मेरे पास तीन कारें थी, तीन, और अब एक बची है, दो बिक चुकी है।
देखिए, विपक्षी पार्टियां होती हैं, उनका काम होता है कि किस तरीके से, आप देख रहे हैं समीकरण बन रहे हैं। हमारी जो विपक्ष है वो इस चीज को लेकर के जनता के सामने हमारी छवि को बिगाड़ना चाहती है। क्या यह सही है क्या?
बिल्कुल नहीं Modi जी।
जीडीपी बढ़ रही है। कभी किसी आप जैसे लोगों ने दिखाया क्या कि Modi जी ने अच्छे काम क्या किया है? क्या ये आपका फर्ज नहीं बनता है? क्या आप दिखा रहे हैं? सवाल तो आप पे भी खड़ा होता है। आप उन पंडितों से पूछिए ना, आप उनसे सवाल नहीं करते हैं जो कि आपको करने चाहिए। ये जो चौथा स्तंभ है वो डगमगा रहा है, इसको देखने की जरूरत है आपको, हमको, सबको।
Modi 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 Modi.
प्यार से बेच कर माँ गहने देती हर बार है, बाप कर्जदार है और बेटा बेरोजगार है।
अच्छा Modi, जैसा कि आप देख रहे हैं सोनू सूद बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ऐसा लोगों का मानना है। कोरोना काल में और सरकार नहीं दिख रही थी और Modi जी जो हैं वो दिख रहे थे, आजकल नहीं दिख रहे हैं, तो इस पे आपका क्या कहना है?
भाइयों बहनों, मैं और पार्टियों की तरह ऐसा नहीं हूँ। ना मुझे यह पसंद है कि जब दूसरे काम कर रहे हों तो उनके काम में टांग अड़ाना। ये सब इन लोगों का काम होगा, मेरा नहीं है जी। मैं लोगों से भी यही कहूँगा कि वो भी यही करें कि मेरे काम में टांग ना अड़ाएं। तो अगर सोनू सूद जी काम कर रहे हैं तो मेरी क्या ज़रूरत है जी?
जी Modi जी,
क्या मुझे काम करना चाहिए? आप बताइए।
बिल्कुल नहीं Modi जी। हम्म
Modi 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 Modi.
Modi ji, कुछ लोगों का मानना है कि, कि भारत कभी विश्वगुरु नहीं बन सकता आपके रहते।
अब छप्पन इंच की छाती कहाँ गई Modi जी?
क्या है, ठंड में सबकी छाती सुकड़ जाती है।
तो आप तो मुंबई में रह रहे हो अभी।
एमपी यूपी में तो पड़ रही है ना।
ये क्या बात हुई?
भारत मेरी माता है और मैं देश का प्रधानमंत्री बाद में हूँ, पहले इस देश का बेटा हूँ। और ठंड कहीं पर भी लगे माँ को, लेकिन ठंड उसके बेटे को लगती है।
इसमें क्या लॉजिक है?
हाँ तो साइंस क्लास जाना लॉजिक के लिए, यहाँ क्या आया है?
लोग मेरी बातों में लॉजिक ढूंढ रहे हैं। क्या यह देश के लिए सही है जी?
Modi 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 Modi.
देखिए, मैं पेट्रोल के दाम बढ़ा रहा हूँ, किस लिए? ताकि भारत विश्व गुरु बन सके। लगातार पेट्रोल के दाम बढ़ाता जाऊंगा, इतने कि नौबत ना आ जाए जब तक कि आपकी गाड़ी बिक ना जाए। तब अगर मेरी जनता चाहेगी, अगर मेरे सवा सौ करोड़ देशवासी चाहेंगे।
तो मैं ज़रूर पेट्रोल के दाम बढ़ाऊंगा, ताकि युवाओं के पास कोई ऑप्शन ना बचे सिवाय Modi जी को गाली देने के अलावा, यानी मुझे। तब आप में से ही कोई युवा वैज्ञानिक, कोई खोजी युवा निकलेगा और वो एक ऐसा आविष्कार करेगा कि बिना पेट्रोल से चलने वाली गाड़ी बना देगा। फिर आप कहेंगे Modi जी बिजली के दाम बढ़ाइए, ताकि फिर से एक और युवा निकले जो कि ऐसा आविष्कार करें कि बिना बिजली की मशीनें चलने लगे। तब मैं बिजली के दाम बढ़ाऊंगा। तो आप देखेंगे आप में से ही कोई युवा निकलेगा और वो ऐसा आविष्कार करेगा कि मशीनें हवा से चलने लगेंगी। तो आप देखेंगे कि भारत आत्मनिर्भर बन चुका है, यानी कि भारत विश्व गुरु बन चुका होगा।
Modi जी, कुछ लोगों का पूछना है, Modi जी उनको पैसा दे के लाते हैं जो Modi Modi चिल्लाते हैं, क्या ये बात सही है? ऐसा बताते हैं, हमें तो पता है झूठ है, फिर भी आप बता दें।
अब ये आप जो कह रहे हैं, मुझे लग रहा है, मुझे समझ आ रहा है कि आपके जो क्वेश्चन है वो कहाँ से पूछे जा रहे हैं। देखिए ये सब कहानियाँ हैं, इन्हें तो ना कोई लाया है, ना इन्हें किसी ने बुलाया है, इन्हें तो इनकी भक्ति लेकर के आई है। देखिए क्या सवा दो करोड़, डेढ़ सवा दो करोड़ जितने भी हैं, मैं भूल रहा हूँ अभी, लाखों करोड़ देशवासियों का प्रेम है। पत्रकार जी मैं दोबारा कह रहा हूँ, मैं अपने आप को नेता कतई नहीं मानता हूँ जी, मैं जन सेवक हूँ और जनता प्यार दे रही है एक चाय वाले को, तो ये पार्टियों को, ये पंडितों को दिक्कत हो रही है, ये उनसे सहन नहीं हो पा रहा है जी। तो ये आपकी समस्या है और ये उनकी समस्या है, मेरी कोई समस्या नहीं है जी।
Modi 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 Modi. कि मंत्री या विधायक होता यदि मैं आज अनपढ़ होता, न नौकरी के सपने देखता, ना ही मैं आज पढ़कर रोता।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है?
Modi जी, मेरे अब ट्विटर के क्वेश्चन तो खत्म हो चुके हैं, अब तो ये मेरा निजी प्रश्न है। आपके राज्य में महिला सशक्तिकरण इतना बढ़ गया है कि किसी को बोलने से पहले सोचना भी नहीं पड़ता, बिल्कुल डर नहीं लगता, जैसे हमारी कंगना जी।
कोई दबू होगा जो दूसरों की सुनता होगा। मेरी श्री श्री गुरु माता कंगना रनौत जी तो बोलने से पहले खुद की भी नहीं सुनती। हाँ नहीं तो उनके बारे में ज्यादा नहीं बोलने का, एक ट्वीट करेगी सबके सब पागल हो जाएंगे।
आप यहाँ आए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्ते।
Modi ji Modi ji Modi ji.
नमस्कार नमस्कार। आप सबसे मैं ये कहना चाहता हूं कि मुझे एक बार और मौका दीजिए। इस बार ऐसा बनाऊंगा, ऐसा बनाऊंगा कि कुछ बनने लायक ही नहीं बचेगा। नमस्कार।
शरबत की तरह देश को गटका है गटागट, आम आदमी की जेब हो गई है सफा चट। शरबत की तरह देश को गटका है गटागट।